Hello everyone, in this video we will do worksheet 4 finding square root by long division method. हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस में part number one two three four already कर लिया था। अब आपको अच्छे से समझ आ चुका होगा कि कैसे आपने Long Division Method से स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है। तो अब आप कॉन्फिडेंट भी हो चुके होंगे। तो let's start doing part number five. Question is three six three six zero nine. तो अब आपको पता है आपने सबसे पहला स्टेप करना है, पेयर्स बनाने हैं राइट टू लेफ्ट में। तो ये एक पेयर, ये दूसरा पेयर और ये तीसरा पेयर। अब अगला स्टेप क्या होता है, Squares के टेबल्स को रीड करना। तो फिर से मैं आपको वही पेज दिखाऊंगा, फर्स्ट वाला 36 है, तो 36 1 square 1, 2 square 4, 3 square 9, 4 square 16, 5 square 25 और 6 स्क्वायर 36। तो आपने क्या बोलना है कि सिक्स सिक्स हजार थर्टी सिक्स पूरा पूरा डिवाइड हो गया, 36 माइनस 36 क्रॉस और 0। अब आपको नेक्स्ट पेयर नीचे लेकर आना है 36 और इस 6 को डबल करना है, तो सिक्स टू जार ट्वेल्व। अब अगर आप 12 का टेबल 36 तक रीड करते हो तो आप बोलोगे ट्वेल्व थ्री जार थर्टी सिक्स, तो आपको 123 को 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और वो नंबर तो बड़ा हो जाएगा। तो इसका मतलब सिर्फ 2 डिजिट्स नीचे लेकर आना इनसफिशिएंट रहेगा, तो आपको अगला पेयर भी नीचे लेकर आना पड़ेगा। मींस साइमल्टेनियसली आप कितने पेयर्स नीचे लेकर आए, 2 पेयर। और जब भी आपको 2 पेयर एक साथ नीचे लाने पड़े तो एक जीरो आपने यहां लगानी और एक जीरो आपने यहां लगानी। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर ऐसी कंडीशन जिसमें आपको 2 पेयर्स एक साथ नीचे लेकर आने पड़े तो आपने एक जीरो यहां लगानी है और एक जीरो यहां लगानी है। अब 12 का टेबल 36 तक रीड करेंगे, ट्वेल्व थ्री जार थर्टी सिक्स, तो 120 तो ऑलरेडी था, एक 3 यहां लिख लो, एक 3 यहां लिख लो, क्योंकि आपने ट्वेल्व थ्री जार थर्टी सिक्स बोला। थ्री थ्री जार नाइन, थ्री जीरो जार जीरो, थ्री टू जार सिक्स एंड थ्री वन जार थ्री। तो पूरा पूरा 3609 आ चुका। 3 यहां लिख दो, 3 यहां लिख दो और ये जो 3609 है वो आप यहां लिख दो माइनस। तो 3609 में से 3609 माइनस करेंगे, देयर इज नथिंग लेफ्ट। तो आपका आंसर क्या आ गया, 363609। और इसके स्क्वायर रूट की वैल्यू क्या है, दैट इज 603।
It was easy but a new concept was there where you were bringing two pairs together. तो आप दो पेयर्स जब इकट्ठे लाते हो, एक जीरो यहां लगेगी, एक यहां लगेगी। नेक्स्ट पार्ट करते हैं, one two zero four zero nine. फिर से वही एक पेयर, दूसरा पेयर और ये तीसरा पेयर। स्टार्ट करते हैं। अब आपके पास फर्स्ट पेयर में क्या नंबर है, ट्वेल्व। तो वही प्रोसीजर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, क्योंकि फोर फोर ज़ार सिक्सटीन तो बड़ा हो जाएगा। टू में से नाइन माइनस नहीं हो सकता, ट्वेल्व बनेगा, यहां जीरो आएगा। अब ट्वेल्व माइनस नाइन जो है वो थ्री आएगा। नेक्स्ट पेयर नीचे लेकर आ जाओ। नेक्स्ट पेयर क्या है, जीरो फोर। थ्री का डबल कर दो, थ्री टू जार सिक्स। ये सिक्स आपने रफ वर्क में लिख लिया। सिक्स का टेबल थर्टी तक रीड करोगे, सिक्स फाइव जार थर्टी, लेकिन जब सिक्सटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ थ्री ट्वेंटी फाइव आएगा, जो कि इसके नीचे नहीं आ सकता क्योंकि ये बड़ा है नंबर। तो आप एक डिजिट पीछे कर दो, सिक्सटी फोर इंटू फोर कर दो, दिस इज टू फिफ्टी सिक्स। तो फोर एक यहाँ आएगा, एक यहाँ आएगा और यहाँ पर नंबर आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स। फोर में से सिक्स तो माइनस नहीं हो सकता और फोर जीरो से बोरो भी नहीं कर सकता, यहां से बोरो करेगा, यहां टू आएगा, यहां फोर्टीन बनेगा और सेंट्रल जीरो हमेशा नाइन बन जाता है। Fourteen minus six is eight, nine minus five is four and two minus two is cross. अब आप नेक्स्ट पेयर लेकर आ जाओ नीचे। नेक्स्ट पेयर है जीरो नाइन का। थर्टी फोर का डबल करेंगे यानी टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी एट आएगा जो कि बिल्कुल इसके सामने आएगा। सिक्सटी एट आपने रफ वर्क में लिख लिया। सिक्स का टेबल फोर्टी एट तक रीड करेंगे, सिक्स एट जार फोर्टी एट, लेकिन जब आप सिक्स एट्टी एट को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो नंबर बड़ा आएगा, तो आप इसको सेवन से करो। Seven seven are forty nine, four is the carry, eight seven are fifty six and four sixty, zero six is the carry, seven six are forty two and six is forty eight. तो एक सेवन ये वाला यहां आ गया, नेक्स्ट सेवन यहां आ गया, फोर एट जीरो नाइन, और फोर एट जीरो नाइन में से जब फोर एट जीरो नाइन को माइनस करोगे तो you are left with zero. Therefore twelve zero four zero nine, और इसका जब आप स्क्वायर रूट लेते हो तो आंसर क्या आएगा, थ्री हंड्रेड फोर्टी सेवन।
I hope you have understood the solution of this. एक बात का ध्यान रखना है, आपको square root by long division करते टाइम बिल्कुल केयरफुल और 100% अटेंशन देनी है, क्योंकि आपकी अटेंशन इधर उधर गई तो आप डिजिट लिखना भूल जाओगे। और जनरली यही सबसे बड़ी मिस्टेक होती है जब बच्चे इस क्वेश्चंस को करते हैं, इधर वो यहाँ पर कोई डिजिट भूल जाते हैं लिखना या यहाँ भूल जाते हैं और वहीं पर आपके मार्क्स कटते हैं। तो आपने ये ध्यान रखना है कि करते वक्त आपकी अटेंशन इधर उधर ना जाए, 100% अटेंशन क्वेश्चंस की तरफ हो। Thank you.